हेलो हमारी यूट्यूब फैमिली, मैं सभी लोगों का स्वागत करती हूँ आपके अपने ही चैनल Patna ki Asha में फ्रेंड। देखिए आज मैं आपको क्या बतला रही हूँ, आज की रेसिपी है ये मैदा है फ्रेंड। आज मैदा, बेसन और आलू से मैं आपको मठरी बताऊंगी बनाना कि कैसे बनाएं घर पे, बहुत सरल बहुत सिंपल तरीके से। ये देखिए मैदा ले ली हूँ फ्रेंड। आपको लग रहा होगा ये कितना कम है, पर इतना से ही इतना एक डब्बा भर के आप मठरी बना लोगे, इसलिए मैं ये 250 ग्राम मैदा ली हूँ। देखिए मैदा में क्या करना है, थोड़ा सा रिफाइन ऑयल का यूज करें, उसमें उसमें थोड़ा सा आप चार से पाँच चम्मच रिफाइन ऑयल रख लेना है और उसके बाद इसे अच्छी तरीके से मिलाना है। इस तरीके से देखिए हमें सान लेना है, जैसे कि गूँथना है, आटा जैसे गूँथते हैं उस तरीके से मैदा को अच्छी तरीके से गूँथ ले। और गूँथने के बाद फिर मैं बताऊंगी आगे का क्या है प्रोसेस। अगर आप लोग को हमारा वीडियो अच्छा लगता है फ्रेंड तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, सपोर्ट कीजिए कि हर दिन कुछ नया रेसिपी मैं इसी तरीके से आप लोग के लिए लेके आती रहूं। आप लोग का सपोर्ट रहेगा फ्रेंड, तभी मैं सारे वीडियो फिर से आपके लिए कुछ नया लेके आऊँगी रेसिपी। अब देखिए ये मैदा हमारा अच्छी तरीके से गुथा चुका है। अब मैं इसे क्या करूँगी, पाँच से पाँच से दस मिनट फ्रेंड मैं इसे रेस्ट में डालूँगी कि थोड़ा सा आटा हमारा मिल जाए, बहुत अच्छी तरीके से सेट हो जाए। ये मैदा है फ्रेंड, आटा नहीं है, ये मैदा मैं सानी हूँ। इसी मैदे से मैं आपको बताऊंगी कि मठरी कैसे बनाना है। अब ये मेरा हो चुका है। अब मैं आपको बेसन और आलू का बताऊंगी कि कैसे करना है। ये देखिए फ्रेंड, मैं एक आलू ले ली हूँ। एक आलू को अच्छी तरीके से कद्दूकस कर लेना है। देखिए, क्योंकि मुझे इसका गुलठी जैसा नहीं चाहिए, छोटा-छोटा टुकड़ा, पूरा मिला हुआ आलू चाहिए, तो वो हाथ से करने से होगा नहीं, इसीलिए मैं इससे इसकी मदद से मैं आपको करके दिखला रही हूँ। मठरी में जब भी आलू देना हो फ्रेंड तो आप इसी से करें, क्योंकि इससे आलू बहुत अच्छी तरीके से पतला हो जाता है। इस तरीके से अच्छी तरीके से करके आप आलू को मिला लीजिए, एक बार हाथ से देख लीजिए कि इसमें कुछ है तो नहीं टुकड़ा। और उसके बाद क्या करना है, देखिए हमारा आलू कितना अच्छा तैयार हो चुका है। अब मैं आपको बेसन बतलाऊंगी कि बेसन लेना है। बेसन ज़्यादा नहीं लेना है फ्रेंड। अगर मैदा आपका 250 ग्राम है तो बेसन आपको 250 नहीं लेना है, बेसन आपको 100 से 150 ग्राम लीजिएगा। उसमें एक ये आलू भी रहेगा। ये आलू से ही मैं देखिए फ्रेंड, ये मेरा बेसन है। बेसन में थोड़ा सा मैं देखिए क्या क्या डालने वाली हूँ मसाला। इसका मठरी का मसाला बहुत मायने रखता है फ्रेंड। देखिए ये अजवाइन है, वो ये देखिए, ये अजवाइन है फ्रेंड, ये चाट मसाला, ये सूखा मिर्ची है पाउडर, ये नमक है। अब ये सब मसाला आप अपने हिसाब से लें, अगर आप ज़्यादा तीता खाते हैं तो आप उस हिसाब से लें। ये देखिए चाट मसाला है फ्रेंड, अजवाइन हम पूरा लेंगे क्योंकि अजवाइन से टेस्ट बहुत अच्छा आता है। ये देखिए, ये मंगरेला है फ्रेंड, इसे भी ले लेना है। नमक भी लेना है। नमक मैं मैदा में नहीं यूज की हूँ, इसीलिए इसमें ही नमक थोड़ा अब ज़्यादा ले। अब देखिए फ्रेंड, ये क्या है, ये मिर्च का है बना हुआ सूखा मिर्च। इसमें मैं ली हूँ जीरा और धनिया है जो हल्का सा भुना हुआ है। भून के इसे अच्छी तरीके से हल्का मोटा में कर मैं मिक्सी में इसे हल्का सा दरड़ ली हूँ। अब देखिए इसमें दो चम्मच ऑयल रखें, दो से तीन चम्मच छोटा चम्मच से रखना है ऑयल। अब इसे अच्छी तरीके से मिला दें। इस तरीके से आप मठरी बनाइएगा फ्रेंड, आपका मठरी जो है बहुत ही अच्छा चटपटा सा स्पाइसी बनेगा, जो खाने में बहुत अच्छा लगेगा। आप चाय के साथ भी ले सकते हैं। अब देखिए इसे अच्छी तरीके से मिला लेना है। मिलाने के बाद जो मैं आलू रखी हूँ फ्रेंड, देखिए ये आलू है, ये आलू मैं इसी में रख के सानूंगी। इसमें देखिए कैसे करना है, इसे मिलाना है अच्छी तरीके से आलू को। देखिए इस तरीके से आप मिलाएं। पहले आप आलू से ही अच्छी तरीके से सान के देख ले फ्रेंड। अगर आपका आलू से ही अगर मैं बेसन आपका सना जाता है तो आप पानी का यूज ना करें। अगर ना सनाता है तो फिर थोड़ा सा आप पानी दो से तीन चम्मच आप पानी यूज करें। पानी जब भी यूज करें चम्मच से यूज करें फ्रेंड, क्योंकि अगर ऐसे ढारेंगे तो ज़्यादा हो जाएगा, तो वो गीला हो जाएगा, तो फिर दिक्कत होगा। इसलिए चम्मच की मदद से ले, दो चम्मच एक चम्मच से ले, इससे पता चलेगा कि आपको जितना ज़रूरत होगा आप उस हिसाब से पानी लें। अब देखिए फ्रेंड, ये मेरा अब मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा पानी का ज़रूरत था, तो मैं देखिए हल्का सा पानी लेके देखिए हमारा कितना अच्छा ये सान ली हूँ मैं। इसे गूँथ के मैं इसे भी थोड़ी देर रेस्ट में डालूंगी। देखिए कितना अच्छा चिकना सा हो गया है। अब देखिए मैदा हमारा पूरा हम थोड़ा देर इसे छोड़ दिए थे फ्रेंड, तो ये हमारा बहुत अच्छी तरीके से हो गया है रेडी। अब मैं इसे थोड़ा सा इसी तरीके से मलते हुए मैं इसका बनाऊंगी मठरी। बताती हूँ फ्रेंड, आप मेरा पूरा वीडियो देखिएगा तभी समझ में आएगा कि मैं आपको मठरी कैसे बनाना है। आलू बेसन और मैदे से मैं कैसे बनाऊंगी मठरी। देखिए फ्रेंड, अब मैं ये चार गोला ले ली हूँ, इसे मैं देखिए काट ली हूँ। चक्कू से आप एक बराबर करके काट लें। और देखिए अब इसे मुझे पतला पतला रोटी की तरह बेलना है मैदा को। इस तरीके से देखिए फ्रेंड, आप आराम आराम से बेलें, ये रोटी जैसा हमारा पतला होना चाहिए। अब मैं इसे बेल ली हूँ फ्रेंड। अब मैं बेल के इसे साइड रखूँगी और फिर मैं जो वो मैं बेसन का जो बना के रखी हूँ फ्रेंड, मैं उसका बेल के आपको बताऊँगी कि कैसे बनाना। इसे भी मुझे इसका भी मैं उसी तरीके से काट लूँगी।
इस तरीके से काटने से होता है क्या कि आपका एक बराबर कटता है, किसी में कम किसी में बेसी नहीं होता है, अब बहुत अच्छी तरीके से हो जाता है। देखिए अब मैं इसे आपको करके बतला रही हूँ। ये थोड़ा सा सटेगा फ्रेंड, क्योंकि इसमें आलू है तो थोड़ा सा चिपकेगा। तो आप हाँ या तो तेल का यूज करें या तो फिर आप मैदा थोड़ा सा लगा लें, उससे भी आपका नहीं चिपकेगा। अब देखिए ये हम मैं अच्छी तरीके से इसे बेल चुकी हूँ। देखिए अब इसे मैं धीरे धीरे हट उठाना है कि आपका ये टूटे ना। देखिए कितना सुंदर ये रोटी के जैसा मेरा बन गया है। अब मैं देखिए क्या करूँगी, मैदा जो का रोटी मैं बनाई हूँ फ्रेंड, उस उसके ऊपर हल्का सा आप आटा लगा लें और थोड़ा सा आप उस पर पानी लगा लें। पानी लगाने से क्या होगा कि ये थोड़ा सा चिपक जाएगा, चिपकेगा तब ये से आप एक अच्छी तरीके से देखिए पानी के हाथ से थोड़ा सा इस पर चला देना है। उसके बाद इसे मैं जो बेल के रखी हूँ इसको इस तरीके से रख दें और उसके बाद इसे क्या करना है, थोड़ा सा चला दें। इस तरीके से देखिए थोड़ा सा चला दें कि ये अच्छी तरीके से आपका चिपक जाए। इतना अच्छा ये रेसिपी है फ्रेंड मैदा का क्या मठरी बहुत टेस्टी लगता है खाने में। ऐसे भी आप घूमते फिरते भी खा सकते हो, जब मन करे हाथ में दो चार ले लो, घूमते फिरते आप खा लो, बहुत टेस्टी लगता है। अब देखिए इसे क्या करना है, मैं धीरे धीरे इसका एक रोल तैयार करूँगी। इस तरीके से देखिए फ्रेंड खींचते हुए अपने तरफ अपने तरफ इसे खींचते हुए इसे इस तरीके से मोड़े। इससे क्या होगा कि आपका हवा अंदर नहीं जाएगा और बहुत अच्छी तरीके से ये हमारा तैयार हो जाएगा। देखिए अब मैं इसका क्या की हूँ फ्रेंड, एक रोल तैयार कर ली हूँ। अब देखिए मैं आगे आपको बताती हूँ कि इसका क्या करना है। फिर मैं इसे क्या करूँगी फ्रेंड, चक्कू की मदद से इसे मैं छोटा-छोटा टुकड़ों में काटूंगी। इसका गोला मुझे बनाना है तो देखिए मैं इसे कितना छोटा-छोटा काटूंगी। अगर आप लोग को हमारा वीडियो अच्छा लगता है फ्रेंड तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिए कि हर दिन कुछ नया रेसिपी इसी तरह मैं आप लोगों के लिए लेके आती रहूं। देखिए फ्रेंड अब क्या करना है, मैं इसको इस तरीके से काट लेती हूँ। काट लेना है और काट के आप देखिए एक बराबर एकदम छोटा-छोटा काटना है, ज़्यादा बड़ा ना ले, क्योंकि मठरी तो फ्रेंड छोटा-छोटा ही होता है, इसलिए ज़्यादा बड़ा नहीं लेना है। आप लोग भी अपने घर पे ज़रूर बनाएं, बना के आप एक डब्बा रख दें, साल भर छः महीना या महीना भर आप आराम से, अब बाहर से लाने का कोई ज़रूरत नहीं है, आप घर पे बनाइए, कम सामान में डब्बा भर मठरी तैयार हो जाएगा। अब बना के आप घर में आराम से रख दें, जब मन करे खाइए। बच्चे को लंच में भी दे सकते हैं फ्रेंड, घर का बना हुआ है तो हेल्दी भी है। अब देखिए क्या करना है, चक्कू से इस तरीके से कटिंग कर देना है। आप चाहे तो कटिंग करें, चाहे तो नहीं भी कर सकते हैं फ्रेंड, लेकिन मैं फिर भी कटिंग कर देती हूँ कि थोड़ा सा अच्छा लगेगा। अब देखिए इसी तरीके से मुझे सबको बेलना है। ये बहुत अच्छा लगेगा खाने में। जब मैं जितना मसाला वसाला सब डाली हूँ फ्रेंड, इतना अच्छा ये चटपटा से ये रेडी हो जाएगा बन के तैयार। देखिए पसीना देखिए कितना अच्छा दो कलर आ गया है, पीला और उजला, मैदे से हमारा उजला। और देखिए आलू का पीला पीला दिख रहा है इस तरीके से। और छोटा छोटा इसमें आप इस तरीके से कटिंग कर दें। एकदम आराम से बनाना है फ्रेंड, इसमें हड़बड़ाने का कोई बात नहीं है। एकदम आराम से समय लेके आप बनाएं। एक थोड़ा सा सामान से डब्बा भर मठरी बना के आप रख दें स्टोर करके, महीना से दो महीना आराम से खा सकते हैं। आप बच्चे को लंच में भी दे सकते हैं, सुबह का झंझट उठने का, लंच बनाने का। तो आप ये बना के रख दें और आराम से बच्चे को चार से पाँच दे दें। देखिए इस तरीके से हम बेल लेंगे सारे मठरी को और बेल के इस तरीके से हमें कटिंग करना है। देखिए फ्रेंड, ये मैं इसे इतना बेल चुकी हूँ। अब बेल के मैं इसका कटिंग कर ली हूँ बहुत अच्छी तरीके से। देखिए लग रहा है ना देखने में खूबसूरत, ये खाने में भी बहुत टेस्टी लगेगा। देखिए ये इस तरीके से हमें इसका तेल जो है फ्रेंड थोड़ा सा गर्म होना चाहिए। और गर्म हो जाए तो इसे इस तरीके से तलना है। अब इसे मैं दोनों दोनों तरफ से अच्छी तरीके से आप देखिए ये हमारा रेडी हो गया मठरी। घर पे कम, कितना कम सामान से फ्रेंड मैं आपको ये देखिए इतना सारा मठरी बना के दिखाई हूँ। ये अभी थोड़ा सा गर्म है तो इसीलिए थोड़ा आपको लग रहा होगा, लेकिन ये सही मानिए बहुत खास्ता बना है, क्योंकि बहुत खास्ता मठरी बन के तैयार है फ्रेंड। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.